एटा के युवा अभिनेता पुष्पेंद्र कुमार की film an occurrence captured in camera को पांच अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सवों में चयनित किया गया है। मंगलवार को समर्थ संस्था द्वारा इस फिल्म का प्रदर्शन एटा में आयोजित किया गया, जिसका उद्घाटन नगर पालिका अध्यक्षा मीरा गांधी ने किया। इस कार्यक्रम में फिल्म के निर्देशक, सिनेमेटोग्राफर, अभिनेता और अभिनेत्री ने भी शिरकत की।
फिल्म के प्रदर्शन के बाद निर्देशक और टीम को समर्थ संस्था द्वारा सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में दो युवा समाज सेवियों आशु यादव और विवेक कुमार को भी सम्मानित किया गया। फिल्म की कहानी एक ऐसे कलाकार की है जो अपने कैमरे के जरिए दुनिया की हर खूबसूरती को उकेरना चाहता है। वह इतना संवेदनशील है कि उसे प्रकृति की हर बनावट में भरी सुंदरता से गहरा लगाव है, लेकिन दुनिया का रिवाज है कि संवेदनशील लोग अक्सर गलत समझ लिए जाते हैं और इसी गलती का शिकार वह कलाकार हो जाता है और उसके अंत की कहानी उसी के कैमरे में दर्ज होती है। यह कहानी तब सामने आती है जब वह कैमरा चोरी से बेचा जाता है और एक युवा फोटोग्राफर के हाथ लगता है।